Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, welcome to our channel Exam Trainer. Exam Trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं डेली करंट अफेयर्स शो। और डेली करंट अफेयर्स के शो में आज हम देखेंगे 9 जून 2020 के क्वेश्चनों की, जो कि टॉप 10 क्वेश्चन होगा। और ये टॉप 10 क्वेश्चन आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा और ये सभी क्वेश्चन आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेगा। तो प्लीज़ आप हमारे इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास से जरूर शेयर भी करें। भाई आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। करें आइए बात करते हैं कल की सवाल की। तो कल का सवाल आपसे पूछा गया था, MSME की नई परिभाषा के अनुसार लघु इकाई का टर्नओवर कितना होना चाहिए। ऑप्शन है 5 करोड़, 10 करोड़, 50, 20 करोड़ और 50 करोड़। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 50 करोड़ होना चाहिए। यानी MSME की नई परिभाषा जो बदली है उसके लिए लघु इकाई का टर्नओवर जो है वो 50 करोड़ के आसपास है, 50 करोड़ है, यानी right answer option number D. Next, यानी आज के पहले सवाल की बात करते हैं। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है, महिला और बाल विकास मंत्रालय ने किसकी अध्यक्षता में कार्यबल का गठन किया है? The Ministry of Women and Child Development has set up a task force under whose chairmanship. पहला ऑप्शन आपका किरण मजमुदार शाह, जया जेटली, मेधा पाटकर और मेनका गांधी। इसका right answer option number B है जया जेटली। जया जेटली राइट आंसर है। डिटेल्स की बात करें तो प्रसूता मृत्यु दर कम करने से जुड़े मुद्दों पर विचार के लिए कार्यबल का गठन किया गया। महिला और बाल विकास मंत्रालय ने मातृत्व आयु, प्रसूता मृत्यु दर घटाने और पोषण का स्तर सुधारने जैसे मुद्दों पर विचार के लिए एक कार्यबल का गठन किया है। सामाजिक कार्यकर्ता जया जेटली की अध्यक्षता में यह कार्यबल 31 जुलाई तक अपनी रिपोर्ट सौंपेगा। कार्यबल इन विषयों से जुड़े मौजूदा कानूनों में आवश्यकता के हिसाब से संशोधनों की सिफारिश करेगा और उन्हें समयबद्ध तरीके से लागू करने के लिए एक विस्तृत कार्य योजना भी तैयार करेगा। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जो कि आज का सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? When is World Food Security Day celebrated? पहला ऑप्शन आपका 5 जून को, 6 जून को, 7 जून को और 8 जून को। इसका right answer option number C है, 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी डे मनाया जाता है। Right answer option number C. Details की बात करें तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया 7 जून को। प्रत्येक वर्ष 7 जून को पूरे विश्व में प्रथम विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दिसंबर 2018 में खाद्य एवं कृषि संगठन FAO के सहयोग से विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी।
पहला विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस जो है 7 जून 2019 को मनाया गया था और ये इस बार का सेकेंड वाला था, यानी 7 जून 2020 को दूसरा विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। नेक्स्ट आज के थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो गले से लार का नमूना लेने के लिए किस संस्थान ने स्वदेशी उपकरण नेसोफारिंजियल विकसित किया है? Which institute has developed indigenous device nasopharyngeal to sample saliva from the throat? पहला ऑप्शन आपका राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला पुणे, राष्ट्रीय अनुसंधान एवं विकास संगठन, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद और इसरो। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला ने गले से लार का नमूना लेने के लिए एक जो है स्वदेशी उपकरण विकसित किया है जिसका नाम है नेसोफारिंजियल विकसित किया है। इसकी डिटेल्स की बात करें तो गले से लार का नमूना लेने के लिए स्वदेशी उपकरण नेसोफारिंजियल विकसित किया गया है। पुणे की राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला ने कोरोना वायरस से पीड़ित मरीजों के गले से लार का नमूना लेने के लिए एक स्वदेशी उपकरण नेसोफारिंजियल विकसित किया है और यह एक बेलनाकार प्लास्टिक की छड़ी है जिसके ऊपर एक ब्रश लगा है। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के तहत यह प्रयोगशाला एक दिन में 1 लाख नेसोफारिंजियल निर्मित करेगी। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जो कि आज का फोर्थ नंबर क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने मेघ संदेश ऐप लॉन्च किया है? Which state government has launch the Megh Sandesh app? पहला ऑप्शन आपका ओडिशा, राजस्थान, तेलंगाना और कर्नाटक। इसका right answer option number D है, कर्नाटक राज्य सरकार ने मेघ संदेश ऐप लॉन्च किया है। तो right answer option number D Karnataka. इसकी डिटेल्स की बात करें तो कर्नाटक सरकार ने लॉन्च किया मेघ संदेश ऐप। कर्नाटक सरकार ने मेघ संदेश ऐप लॉन्च किया है और यह वास्तविक समय की जानकारी के साथ साथ बेंगलुरु में बारिश, बाढ़ और तूफान के अलर्ट पर पूर्वानुमान प्रदान करेगा। ऐप को कर्नाटक राज्य प्राकृतिक आपदा निगरानी केंद्र के साथ साथ भारतीय विज्ञान संस्थान यानी IISc और अन्य के साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित किया गया है। परीक्षा की दृष्टि से बात करें तो कर्नाटक राजधानी है बेंगलुरु, मुख्यमंत्री है VS Yediyurappa जी और यहाँ की राज्यपाल है वजुभाई ओवाला। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जो कि आज का 5 नंबर क्वेश्चन है, किस बॉलीवुड निर्माता का निधन हो गया है? Which Bollywood producer has passed away? पहला ऑप्शन आपका मोहित बघेल, ख्याम, अनिल सूरी और इरफान खान। इसका right answer option number C है, अनिल सूरी जी का जो है निर्माता है, बॉलीवुड निर्माता है, इनका निधन हो गया Anil Suri. Right answer option number C Anil Suri. Details की बात करें तो बॉलीवुड निर्माता अनिल सूरी का निधन हुआ। राजकुमार, रेखा स्टारर, कर्मयोगी और राज तिलक जैसी फिल्मों का निर्माण करने वाले बॉलीवुड निर्माता अनिल सूरी का जून 2020 में कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया है।
अनिल के भाई फिल्म निर्माता राजीव सूरी ने कहा कि उन्हें शुरू में बुखार था, लेकिन अगले दिन सांस फूलने से उनकी हालत बिगड़ गई और उन्हें शीर्ष अस्पतालों लीलावती और हिंदुजा में ले जाया गया, लेकिन दोनों ने बेड देने से मना कर दिया। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जो कि आज का 6 नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय उद्यमी को EY World Entrepreneur of the Year 2020 पुरस्कार प्रदान किया गया है? Which Indian entrepreneur has been awarded the EY World Entrepreneur of the Year 2020 award? पहला ऑप्शन आपका सुनील मित्तल, कुमार बिरला, नीता अंबानी और किरण मजमूदार शाह। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Kiran Mazumdar Shaw को जो है भारतीय उद्यमी है जिनको EY World Entrepreneur of the Year 2020 पुरस्कार प्रदान किया गया है। अब इसकी डिटेल्स की बात करें तो किरण मजूमदार शाह को EY World Entrepreneur of the Year 2020 पुरस्कार दिया गया। वायोकॉन लिमिटेड ने घोषणा की कि उसकी कार्यकारी अध्यक्ष किरण मजूमदार शाह को EY World Entrepreneur of the Year 2020 यानी WEOY का नाम दिया गया है। उन्हें 41 देशों और क्षेत्रों के 46 EOY देश पुरस्कार विजेताओं की एक विशिष्ट सूची में उपाधि से सम्मानित किया गया है और पुरस्कार 20 वर्ष के इतिहास में मजमूदार शाह इसे जीतने वाले भारत से पहली महिला उद्यमी और तीसरी भारतीय हैं। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जो कि आज का सातवां क्वेश्चन है, किस देश के मशहूर जिम्नास्ट कुर्ट थॉमस का निधन हो गया है? Which country's famous gymnast Kurt Thomas has passed away? पहला ऑप्शन आपका अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी और फ्रांस। इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका देश के मशहूर जिम्नास्ट हैं कुर्ट थॉमस, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। तो right answer option number A, America. Details की बात करें तो अमेरिका के मशहूर जिम्नास्ट कुर्ट थॉमस का निधन हुआ। विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले अमेरिका के पहले पुरुष जिम्नास्ट कुर्ट थॉमस का निधन हो गया है। वह 64 साल के थे, यानी 64 साल के थे। थॉमस ने 1976 के मॉन्ट्रियल ओलंपिक में भाग लेने के बाद 1978 में फ्रांस के स्ट्रासबर्ग में खेली गई विश्व चैंपियनशिप में फ्लोर एक्सरसाइज में स्वर्ण पदक जीता था। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जो कि आज का आठवां क्वेश्चन है, विश्व तीरंदाजी फील्ड चैंपियनशिप को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? How long has the World Archery Field Championship been postponed? पहला ऑप्शन आपका 2021, 2022, 2023 और 2024। इसका right answer option number B है 2022।
तक जो है विश्व तीरंदाजी फील्ड चैंपियनशिप को 2022 तक स्थगित कर दिया गया है? तो right answer option number B 2022। Details की बात करें तो विश्व तीरंदाजी फील्ड चैंपियनशिप 2022 तक के लिए स्थगित कर दिया गया। अमेरिका में होने वाले विश्व तीरंदाजी फील्ड चैंपियनशिप यानी वर्ल्ड आर्चरी फील्ड चैंपियनशिप को कोविड-19 महामारी के कारण 2022 तक के लिए स्थगित कर दिया गया। प्रतियोगिता का आयोजन सितंबर 2020 में अमेरिका के यांकटन के NFAA तीरंदाजी केंद्र में होना था और WA ने 2021 के व्यस्त कैलेंडर की वजह से 2022 तक के लिए स्थगित करने का फैसला किया है। तो ये इस क्वेश्चन का डिटेल्स था। बात करते हैं हम आज के सवाल की। तो आज के सवाल आपसे पूछा गया है कि किस संस्थान ने अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु शोधन इकाई विकसित की है? किस संस्थान ने अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु शोधन इकाई विकसित की है? पहला ऑप्शन आपका DRDO, ISRO, CSIR और IIT Delhi. इस क्वेश्चन का आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है, तो प्लीज़ आप इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर कमेंट करके बताएं, ठीक है। ये थे आज के question।
Audio Jungle. Audio Jungle.